अज्ञान प्रेरित कर्म और ज्ञान प्रेरित कर्म में क्या फर्क होता है, अभी हम ये देखने जा रहे हैं, क्योंकि भगवान हमको ये समझा रहे हैं। वो कहते हैं अज्ञान प्रेरित कर्म है वासना जनित कर्म, और ज्ञान प्रेरित कर्म उच्च उद्देश्य प्राप्ति के लिए कर्म। हो गया दो, एक है वासना की प्रेरित होकर के कर्म करना और एक है उच्च उद्देश्य प्राप्ति के लिए कर्म करना। दूसरी बात, जो अज्ञानी लोग हैं वो सुख के लिए कर्म करते हैं और ज्ञानी लोग सुख में कर्म करते हैं। देखो कर्म दोनों तरफ हो रहा है। हाँ जी, फिर बोलते हैं अज्ञानी लोग कर्म करते हैं to prove I am the best. हाँ या ना? अभी ज्ञानी लोग कर्म करते हैं to give everyone the best. आपको ध्यान में आ रही बात? दोनों तरफ कर्म चल रहा है। एक यहां ये प्रूव कर रहा है कि मैं ही अच्छा हूं, और ये यहां कोई प्रूव नहीं कर रहा है, बट ये सबको बेस्ट दे रहा है। नेक्स्ट, ये जो अज्ञानी है वो कौन से भाव से कर्म करता है? ये कर्म बहुत इसका नाम है, इसलिए उत्कृष्ट कर्म ही मैं करूंगा, निकृष्ट कर्म मैं नहीं करूंगा, फिर वो मेरा कर्तव्य है तो भी मैं इसको छोड़ दूंगा। अभी ज्ञानी लोग ऐसा निकृष्ट और उत्कृष्ट कर्म को देख करके कर्म नहीं करते, शुद्ध बुद्धि से कर्म करते हैं। तो शुद्ध बुद्धि में there is nothing called as inferior और there is nothing called as superior. Because, अभी ध्यान देना बहुत इंपॉर्टेंट है, because, because which varna is superior, which varna is inferior. अभी ध्यान देना, वर्ण चातुर्वर्ण्यम मया सृष्टम, एक है ब्राह्मण, एक है क्षत्रिय, एक है वैश्य और एक है शूद्र। तो ब्राह्मण का जो कर्म है वो है विद्या को पूरी तरह से लोगों को अवगत कराना, सो यानी विद्या अर्जन करना और विद्या को सब तरफ पूरी तरह से प्रचार प्रसार करना। अभी क्षत्रिय का क्या है कि जब तक सिक्योरिटी प्रदान न हो तो कोई भी शांत रह करके पढ़ाई नहीं कर सकता है।
अब ध्यान देना, without security no one can study and no one can really prosper in life. तो इसलिए security is required, administration is required, और वो है क्षत्रिय धर्म। अभी कि इतने लोगों को अगर पढ़ाना है तो उनको खाना भी खिलाना पड़ेगा, कहां से आएगा? हाँ जी, वैश्य। देखो, और ये इतने लोग हैं, उनकी सेवा भी करनी पड़ेगी। अच्छा, कौन है? शूद्र। अभी इसमें का एक जो वर्ण है अगर उसको निकाल दिया तो ये तीन वर्ण में पूरी तरह से विचलितता आएगी कि नहीं? तो कोई भी वर्ण आप निकालो उसमें से तो पूरी तरह से विचलितता हो जाएगी। इसका मतलब है कि इस वर्ण अवस्था में कोई न इंफीरियर है न कोई सुपीरियर है। It is only for the sake of understanding. बस। तो भगवान कहते हैं कि ये कर्तव्य जो होता है वो शुद्ध बुद्धि से करना चाहिए हम सबको। अज्ञानी प्रेरित कर्म कैसे होते हैं? उसको आशा होती है कर्म के बाद तारीफ सुनने की, है या ना? ज्ञानी जन को क्या होता है? तारीफ करने की आदत होती है, वो दूसरों की तारीफ करते हैं, खुद की तारीफ के लिए वो कभी भी इच्छा नहीं रखते हैं। अभी जो अज्ञानी है वो मैं और मेरा, बस इसी तक कर्म को सीमित रखता है, और ज्ञानी लोग सबके लिए कर्म करते हैं। तो हमने देख लिया कि कर्म दोनों तरफ हो रहा है और भगवान कहते हैं कर्म तो करना ही है, लेकिन उसका जो उद्देश्य है, उसका जो पूरी तरह से भावना है, वो भावना को शुद्ध बना करके कर्म करो तो फिर आप हमेशा मेरे साथ रहोगे।